नमस्कार, मैं हेमंत बघेल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विजयनगर साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों पर। यहाँ मैंने टोटल 100 प्रश्न लिया हुआ है, लेकिन इस वाले वीडियो में केवल हम 50 प्रश्नों पर ही चर्चा करेंगे, बाकी बचे हुए 50 प्रश्न हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ मैंने जितने भी प्रश्न लिए हैं सभी आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ प्रश्न तो ऐसे हैं जो किसी ना किसी परीक्षा में पहले पूछे जा चुके हैं और आगे आने वाले समय में भी पूछे जाने की पूरी पूरी संभावना बनती है। तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, जितने भी क्वेश्चन है सबको सॉल्व करने की कोशिश करिएगा। हाँ, अगर अभी तक आप लोगों ने विजयनगर साम्राज्य को नहीं पढ़ा है तो पहले आप लोग विजयनगर साम्राज्य को डिटेल से पढ़िए, उसके बाद ही ये क्वेश्चन आंसर वाला सीरीज देखिएगा। मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा आपको विजयनगर साम्राज्य के ऊपर डिटेल में वीडियो। इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लिंक चेक कर सकते हो। तो वीडियो को चालू करते हैं। तो यहाँ मैंने सबसे पहला प्रश्न लिया है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? एकदम बिल्कुल सरल क्वेश्चन है और कई बार पूछा गया है। तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो दो भाई थे, हरिहर और बुक्का। नाम याद रखना, हरिहर और दूसरा था बुक्का। ये दो भाई थे, इनके पिता का नाम था संगम। तो इन्होंने जो है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की और इनके द्वारा जो राजवंश चला उसको संगम वंश कहा गया। क्यों? क्योंकि इनके पिता का नाम था संगम, तो संगम वंश विजयनगर साम्राज्य का प्रथम वंश था। एक बात और मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो के रिगार्डिंग कि अगर आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए ना इन प्रश्नों का, तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर आपको मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पर मिल जाएगा आपको, या फिर आप लोग टेलीग्राम में जाकर Hemant Baghel Classes सर्च करेंगे तो वहाँ भी आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिएगा, Hemant Baghel Classes नाम से आपको मिल जाएगा। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई? ये भी कई बार पूछा गया है। तो तेरह सौ छत्तीस में, तेरह सौ छत्तीस में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने किया था। तो अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के समय दिल्ली सल्तनत में किस सुल्तान का शासन था? ये क्वेश्चन क्यों इंपॉर्टेंट है? तो जो दक्षिण का जो क्षेत्र है ना, वो दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत आता था, अलाउद्दीन खिलजी ने जीता था, तो इस कारण से। तो जिस समय विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में, तो उस समय दिल्ली सल्तनत का सुल्तान था तुगलक वंश का शासक मुहम्मद बिन तुगलक। ध्यान रखना, मुहम्मद बिन तुगलक वो जो है इस समय शासन कर रहा था। तेरह सौ पच्चीस से लेकर के तेरह सौ इक्यावन उसका शासनकाल है। तो उसी के शासनकाल में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस में, और साथ ही साथ बहमनी साम्राज्य की स्थापना भी मुहम्मद बिन तुगलक के टाइम पर हुई थी। बहमनी साम्राज्य की स्थापना विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के ग्यारह वर्ष पश्चात अर्थात तेरह सौ में हुई थी। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, विजयनगर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो विजयनगर, इसका शाब्दिक अर्थ क्या है? तो विजय का मतलब होता है जीत और नगर तो नगर है, मतलब शहर, तो जीत का शहर या जीत का नगर वो होता है विजयनगर। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की राजधानी थी। तो देखो विजयनगर साम्राज्य की जो प्रारंभिक राजधानी थी ना वो थी आनेगुंडी। क्या थी? आनेगुंडी, याद रखना। शुरू में कुछ ही समय तक थी आनेगुंडी, बाद में फिर हरिहर बुक्का ने आ, मतलब जो हरिहर है ना उसने फिर आनेगुंडी के स्थान पर विजयनगर को अपनी राजधानी बनाई। प्रारंभ में कुछ समय के लिए आनेगुंडी इनकी राजधानी थी, ध्यान रखना प्रारंभ में, बाद में फिर विजयनगर इसकी राजधानी हुई। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किस नदी के तट पर हुई थी? कई बार पूछा गया है, तुंगभद्रा नदी, याद रखना तुंगभद्रा नदी, ये दक्षिण की एक प्रमुख नदी है तुंगभद्रा नदी, तो इसी के तट पर विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी, तुंगभद्रा नदी के तट पर, ध्यान रखेंगे। बहुत ज़्यादा ये भी पूछा जाता है कि किस नदी के तट पर इसकी स्थापना हुई थी। देखो जो तुंगभद्रा नदी है ना वहीं पर आनेगुंडी, ये किला होता था, आनेगुंडी किला, आनेगुंडी का दुर्ग, तो इसी आनेगुंडी के दुर्ग के सामने हरिहर और बुक्का इन दोनों भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की नींव रखी थी। वंश कौन सा चला? संगम वंश, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, मध्यकालीन भारतीय इतिहास का पहला हिंदू साम्राज्य किसे माना जाता है? तो ये विजयनगर साम्राज्य को माना जाता है। हालांकि इसके अलावा भी दूसरे राज्य थे, जैसे कि राजपूताना के राज्य थे और भी कई सारे राज्य थे, लेकिन वो काफ़ी पहले से चले आ रहे थे और अगर कोई नया राज्य स्थापित हुआ भी तो उसको साम्राज्य की संज्ञा नहीं दी जा सकती, क्योंकि उनका जो आकार है, प्रकार है, क्षेत्र है वो छोटा था, जबकि विजयनगर साम्राज्य एक बहुत बड़ा भूभाग को कवर करता था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? ये क्वेश्चन बहुत बहुत बार पूछा गया है। तो हम्पी, देखो जो विजयनगर है ना, मतलब जहाँ पर विजयनगर हुआ करता था उसका वर्तमान समय में नाम हम्पी है, हम्पी, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, vijaynagar samrajya के अंतर्गत कितने राजवंशों ने शासन किया था? ये भी कई बार पूछा गया है। तो विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत चार राजवंशों ने शासन किया है, जिनमें से सबसे पहला था संगम वंश। संगम वंश जो हरिहर और बुक्का थे उन्होंने संगम वंश की नींव रखी। उसके बाद आता है सालुव वंश, सालुव वंश, फिर आता है तुलुव वंश और सबसे आखिर में अरविडु वंश। तो ये चार वंश हैं, याद रखना इनका क्रम भी, संगम, सालुव, तुलुव और अरविडु। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का अंतिम राजवंश कौन था? तो विजयनगर साम्राज्य का अंतिम राजवंश कौन था? तो ये अरविडु था, अरविडु। अगला देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक था हरिहर। देखो हरिहर और बुक्का दोनों ने मिलकर के साम्राज्य की स्थापना की थी, लेकिन शासक तो कोई एक ही व्यक्ति बनेगा ना, तो हरिहर पहला राजा हुआ, ध्यान रखेंगे हरिहर। इसके बाद फिर इसका भाई बुक्का बनता है, मतलब हरिहर की जब डेथ हो जाती है ना तो इसका भाई बुक्का राजा बनता है दूसरा, तो ध्यान रखना है पहला हरिहर था, दूसरे नंबर में बुक्का था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रसिद्ध शासक कौन था? कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो कृष्णदेव राय।
याद रखेंगे कृष्ण देव राय, ये जो है ना तुलु वंश का शासक था, जो तीसरा राजवंश था विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत तुलु वंश, तो उसका था कृष्णदेव राय। इसका शासनकाल याद रखेंगे 1509 से लेकर के 1529 तक कृष्णदेव राय का। ये जो है विजयनगर साम्राज्य ही नहीं भारत के महानतम शासकों में इसकी गणना होती है। अगला क्वेश्चन है, कृष्णदेव राय विजयनगर साम्राज्य के किस राजवंश से संबंधित था? तो अभी मैंने बताया तुलु वंश। तुलु वंश जो कि विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत शासन करने वाला तीसरा राजवंश था। अगला क्वेश्चन है, संगम वंश के किन शासक को, संगम वंश के किस शासक को दो समुद्रों का अधिपति कहा जाता है? दो समुद्रों का अधिपति किसको कहा जाता है? तो ये बोला जाता है हरिहर को। याद रखेंगे हरिहर जो कि इस साम्राज्य का प्रथम शासक था हरिहर, इसको दो समुद्रों का अधिपति बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस शासक ने बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के मध्य बने विवाद के कारण कृष्णा नदी को बहमनी तथा विजयनगर साम्राज्य के मध्य की सीमा माना? तो देखिए मैंने बताया कि जो बहमनी साम्राज्य है वो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना के 11 वर्ष पश्चात स्थापित हुआ था, मतलब 1347 में। तो जैसे ही बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई उसके कुछ ही समय बाद विजयनगर और बहमनी दोनों के बीच सीमा विवाद आरंभ हो गया। क्यों? क्योंकि दोनों एक दूसरे के पड़ोसी थे और बहुत ज़्यादा इनके बीच जो है संघर्ष चला था। कभी बहमनी हावी होता तो कभी विजयनगर हावी होता। तो आपको यहाँ पर प्रश्न कर रहा है कि सर्वप्रथम किस शासक ने बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के मध्य बने विवाद के कारण कृष्णा नदी को बहमनी तथा विजयनगर साम्राज्य के मध्य की सीमा माना? तो जो कृष्णा नदी है वो विवाद का कारण बना हुआ था, क्योंकि कहीं बहमनी बोलता था इसके आगे का क्षेत्र भी हमारा है, जबकि विजयनगर उसको कृष्णा को पार करके उत्तर की ओर जाता था। तो जो बुक्का था ना, बुक्का प्रथम, जो हरिहर का भाई था बुक्का, तो बुक्का प्रथम ने ही कृष्णा नदी को बहमनी और विजयनगर साम्राज्य के बीच का सीमा माना। ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वेद मार्ग प्रतिष्ठापक किस शासक की उपाधि थी? वेद मार्ग प्रतिष्ठापक, वेद मार्ग प्रतिष्ठापक इंपॉर्टेंट है। तो ये जो है ना बुक्का, बुक्का प्रथम, देखो बुक्का नाम से आगे भी एक शासक हुआ था, इसी कारण इसको जो है बुक्का प्रथम बोला जाता है। आगे चल करके एक और शासक होता है बुक्का नाम से, तो ये बुक्का प्रथम। वैसे जो आ, क्या कहते हैं, जो हरिहर था ना, उस नाम से भी आगे एक शासक हुआ था, तो हरिहर प्रथम था पहला शासक। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, बुक्का प्रथम ने 1374 ईस्वी में किस स्थान पर अपना एक दूत मंडल भेजा था? तो बुक्का प्रथम इसने जो है 1374 में अपना एक दूत मंडल भेजा था। कहाँ भेजा था? चीन में भेजा था। ध्यान रखना, चीन के साथ इसके आ, क्या कहेंगे राजनीतिक संबंध थे, ये हम बोल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने तीन समुद्रों की अधिपति की उपाधि धारण की थी? इससे पहले हरिहर, उसने जो है दो समुद्रों की अधि, दो समुद्रों की अधिपति की उपाधि धारण की थी। उसके बाद तीन समुद्रों का अधिपति, ये उपाधि किसने धारण किया था? बुक्का प्रथम ने। ध्यान रखना, बुक्का प्रथम। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के किन शासकों ने राजा और महाराजा की उपाधि ग्रहण नहीं की थी? तो ये जो है विजयनगर साम्राज्य के प्रारंभिक दो शासक अर्थात हरिहर और बुक्का, इन दोनों ने राजा और महाराजा इस टाइप की कोई भी उपाधि धारण नहीं की थी। ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हरिहर और बुक्का इन दोनों ने जो है राजा महाराजा इस टाइप की कोई भी उपाधि धारण नहीं की थी। इनकी जो इस टाइप की उपाधियां थी उसको याद रखना। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण कर बैठा था? मतलब कि महाराज की उपाधि धारण करने वाला पहला शासक कौन था, ये आप लोगों को बताना है। तो विजयनगर साम्राज्य का पहला शासक जिसने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की वो था हरिहर द्वितीय। देखो ये हरिहर द्वितीय है, इससे पहले जो था वो प्रथम था, ये हरिहर द्वितीय है। ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज मत होइएगा। जो प्रथम शासक था विजयनगर साम्राज्य का वो हरिहर प्रथम था और जो तीसरा शासक हुआ वो हुआ हरिहर द्वितीय। प्रथम था हरिहर प्रथम, दूसरा था बुक्का प्रथम, तीसरे नंबर पर हरिहर द्वितीय। तो हरिहर द्वितीय ने महाराजा धीराज की उपाधि धारण की थी, ध्यान रखना, कंफ्यूज मत होना इसमें। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने श्रीलंका के राजा को परास्त कर कर वसूल किया था? तो ये कौन था? हरिहर द्वितीय। इसने श्रीलंका के राजा तक को परास्त किया था और उससे बाकायदा कर भी लिया था, टैक्स भी लिया था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का शासक हरिहर द्वितीय किस कारण से राजव्यास या राजा वाल्मीकि कहलाता था? हरिहर द्वितीय, ये राजव्यास और राजा वाल्मीकि के नाम से भी इसको जाना जाता था। क्यों? विद्वानों को संरक्षण देता था ये बहुत, मतलब कि विद्वानों का आश्रयदाता था, इसी कारण इसको जो है राजव्यास और राजा वाल्मीकि की उपाधि दी गई थी। अगला क्वेश्चन है, बहमनी सुल्तान ताजुद्दीन फिरोज शाह के साथ किस शासक का संघर्ष हुआ था? तो ये बहमनी सुल्तान था ताजुद्दीन फिरोज शाह। देखिए वैसे तो बहमनी और विजयनगर के बीच बहुत सारे संघर्ष हुए थे, लेकिन कुछ ही परीक्षाओं में पूछा जाता है क्योंकि इतने सारे थे, तो जो महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, उनको याद रखना है आप लोगों को। तो ताजुद्दीन फिरोज शाह, इसका जो युद्ध हुआ था देवराय प्रथम के साथ, याद रखना देवराय प्रथम, दो हुए थे देवराय, तो ये प्रथम था। इसके बाद एक देवराय द्वितीय भी आएगा। तो देवराय प्रथम का ताजुद्दीन फिरोज शाह के साथ युद्ध हुआ था और इसमें जो है ना देवराय प्रथम हारा भी था। हालांकि उसने एक बार ताजुद्दीन फिरोज शाह को हराया भी था। मतलब कभी विजयनगर हावी होता तो कभी बहमनी हावी होता। अगला क्वेश्चन देखते हैं, देवराय प्रथम ने अपनी पुत्री का विवाह फिरोज शाह से कर दिया था, इतिहासकार इस विवाह को क्या नाम देते हैं? तो जो देवराय प्रथम है उसने फिरोज शाह से हारने के बाद उससे जो है अपनी बेटी का विवाह कर दिया था। तो इतिहासकारों ने इस विवाह को सोनार की बेटी का विवाह कहा है। क्या कहा है? सोनार की बेटी। सोनार क्या होता है? जो स्वर्णकार होता है ना, ज्वेलर, तो सोनार की बेटी, जो ज्वेलर होते हैं बहुत रईस होते हैं और अपनी बेटियों के विवाह में बहुत सारा दहेज देते हैं। तो हुआ ये था कि देवराय प्रथम ने अपनी बेटी के जब विवाह किया फिरोज शाह से, ताजुद्दीन फिरोज शाह से, तो दहेज के रूप में बांकापुर एक क्षेत्र था वो दिया और बहुत कुछ दिया था दहेज में। तो इसी कारण इतिहासकारों ने इसको सोनार की बेट सोनार के बेटी का विवाह कहा है। अगला क्वेश्चन है, प्रसिद्ध तेलुगु कवि श्रीनाथ किस शासक के दरबार में रहा करते थे? इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, श्रीनाथ किस शासक के दरबार में रहा करते थे? तो देवराय प्रथम के दरबार में रहते थे। ध्यान रखना, देवराय प्रथम। इसके बाद जब देवराय द्वितीय शासक बनता है ना, तो उसके समय में भी शुरुआत के समय में थे श्रीनाथ, तो ध्यान रखेंगे। तो लेकिन आपको देवराय प्रथम लगाना है क्योंकि इसके समय में बाकायदा ये दरबारी के रूप में थे और जब देवराय द्वितीय शासक हुआ तो उस टाइम पर भी थे, लेकिन देवराय प्रथम ये आपके आंसर में आना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इटली का प्रसिद्ध यात्री निकोलो कोंटी ने किस शासक के शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? निकोलो कोंटी बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है। तो निकोलो कोंटी इसने जो है देवराय प्रथम के समय सन 1420 में भारत की यात्रा की थी, मतलब विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी। ये इटली का यात्री था और ये थल मार्ग से भारत आया था, ध्यान रखेंगे थल मार्ग से। तो निकोलो कोंटी किसके समय आया था? देवराय प्रथम विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी और उसकी बहुत तारीफ की थी इसने। अगला क्वेश्चन है, देवराय प्रथम ने किस नदी पर बांध बनवाया था? तो इसने तुंगभद्रा नदी पर बांध बनवाया था, क्योंकि तुंगभद्रा नदी के तट पर ही इनका साम्राज्य विकसित हुआ था, तो वहां पर बांध बनवाया था, किस लिए? सिंचाई वगैरह के लिए। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक की उपाधि इमाडी देवराय की थी? इमाडी देवराय, तो ये देवराय द्वितीय की थी, ध्यान रखेंगे। अभी तक हम लोगों ने देवराय प्रथम देखा, जो तुंगभद्रा नदी पर जिसने बांध बनाया वो देवराय प्रथम था। निकोलो कोंटी किसके समय आया? देवराय प्रथम के टाइम पर। लेकिन जो इमाडी देवराय है ये देवराय द्वितीय की उपाधि थी, ध्यान रखेंगे, देवराय द्वितीय, ये देवराय प्रथम, ये देवराय द्वितीय। अगला क्वेश्चन देखते हैं, खुरासान, खुरासान के शासक शाहरुख के राजदूत अब्दुल रजाक किस शासक के शासनकाल में विजयनगर राज्य की यात्रा की थी? शाहरुख ये कहाँ का शासक था? खुरासान। खुरासान मतलब ये फारस में पड़ता है, आज का जो ईरान है वहाँ पर। तो वहाँ के शासक शाहरुख के राजदूत के रूप में अब्दुल रजाक ये भारत आता है, विजयनगर साम्राज्य की यात्रा करता है और ये किसके समय में भारत आया था? तो देवराय द्वितीय के टाइम पर। देवराय प्रथम के समय में निकोलो कोंटी इटली से आया था और वहीं अब्दुल रजाक देवराय द्वितीय के समय फारस से आया हुआ था। ये शाहरुख का राजदूत था। यहाँ एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये जो शाहरुख है ना, ये वही शाहरुख है जो तैमूर लंग का उत्तराधिकारी था। ये ध्यान रखेंगे ये चीज़ को भी, तैमूर का उत्तराधिकारी था शाहरुख। और दिल्ली सल्तनत का शासक खिजर खां, वो खुद को शाहरुख का प्रतिनिधि शासक मानता था। तो ऐसे आप लोग ना रिलेट करते चलिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक को गज बेटकर अर्थात हाथियों का शिकारी कहा जाता था? गज बेटकर मतलब होता है हाथियों का शिकारी। तो ये किसको बोला जाता था? देवराय द्वितीय को बोला जाता था गज बेटकर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार ये भी पूछा गया है। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने अपने राज्य अभिषेक के समय कुरान साथ में रखा था? तो ये कौन था? कृष्ण देव राय द्वितीय। जब इसने अपना राज्याभिषेक करवाया ना, तो साथ में इसने कुरान भी रखा था। ये धार्मिक रूप से सहिष्णु था, इसने अपनी सेना में मुसलमानों को भी शामिल किया हुआ था देवराय द्वितीय ने। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने मुसलमानों को मस्जिद निर्माण करने की स्वतंत्रता दे रखी थी? तो ये नहीं होना था, इसके जगह पे दे रखी थी होना था। तो ये कौन था? देवराय द्वितीय। देवराय द्वितीय जिसने अपने राज्याभिषेक के समय कुरान साथ में रखा था, जिसने मुसलमानों को परमिशन दिया कि वो लोग अपना मस्जिद वगैरह बना सकते हैं, तो ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक को प्रौढ़ देवराय कहा जाता है? तो ये बोला जाता है मल्लिकार्जुन को। किसको? मल्लिकार्जुन, जो कि देवराय द्वितीय का उत्तराधिकारी था, मल्लिकार्जुन। याद रखेंगे क्या बोला जाता था इसको? प्रौढ़ देवराय, प्रौढ़ देवराय मल्लिकार्जुन इसको बोला जाता था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य का कौन सा शासक उड़ीसा के गजपति शासकों से बुरी तरह परास्त हुआ था? सबसे पहले आपको ये याद रखना है कि ये जो गजपति शासक हैं ये उड़ीसा में शासन करते थे। गजपति शासक उड़ीसा में शासन करते थे और इनसे कौन बुरी तरह से परास्त हुआ था? तो यही मल्लिकार्जुन, जिसको प्रौढ़ देवराय बोला जाता है। तो ये जो है गजपति शासकों से बुरी तरह से परास्त हुआ था, उड़ीसा के शासक थे ये। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चीनी यात्री माहुआन ने किस शासक के समय विजयनगर साम्राज्य की यात्रा की थी? तो माहुआन ये चीनी यात्री था। तो ये जो है अपने ये जो क्या कहते हैं मल्लिकार्जुन प्रौढ़ देवराय, उसके समय में इसने भारत की यात्रा की थी। अगला क्वेश्चन है, संगम वंश का अंतिम शासक कौन था? संगम वंश का अंतिम शासक ये था विरूपाक्ष, विरूपाक्ष द्वितीय। ध्यान रखेंगे विरूपाक्ष द्वितीय। बीच में एक ना विरूपाक्ष नाम का शासक हुआ था, देवराय प्रथम और देवराय द्वितीय के बीच में कुछ शासक हुए थे जो कुछ ही समय के लिए शासक बने थे। तो विरूपाक्ष द्वितीय ये संगम वंश का अंतिम शासक था, मतलब कि विजयनगर साम्राज्य में शासन करने वाले प्रथम राजवंश संगम वंश के शासक थे, तो उनमें अंतिम शासक था विरूपाक्ष द्वितीय। विजयनगर साम्राज्य का अंतिम नहीं है, ये संगम वंश का अंतिम शासक था। इसका शासनकाल कब से कब तक था? तो चौदह सौ तिरसठ, चौदह सौ तिरसठ या पैंसठ में शुरू होकर के चौदह सौ तक इसका शासन था। ध्यान रखेंगे चौदह सौ तिरसठ या पैंसठ से शुरू होकर के चौदह सौ पचासी तक इसका शासन था विरूपाक्ष द्वितीय का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विरूपाक्ष की हत्या किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी हत्या हुई थी और इसके पूरा वंश को ही समाप्त कर दिया गया था। तो इसकी हत्या की थी सालुव नरसिंह ने। याद रखेंगे सालुव नरसिंह, ये इसका अधिकारी था सालुव नरसिंह। तो यहाँ मैंने नीचे लिख भी रखा है सालुव नरसिंह। तो इसने जो है विरूपाक्ष की हत्या कर दी और इस तरह से, अच्छा एक मिनट एक मिनट, सालुव नरसिंह ने हत्या नहीं की थी, सालुव नरसिंह के सेना नायक नरसा नायक ने हत्या की थी। ध्यान रखेंगे ये जो सालुव नरसिंह है ना, ये एक प्रांत का सूबेदार था चंद्रगिरी का। तो इसने जो है ना, इसका जो सेना नायक था सालुव नरसिंह का, तो उसने, जिसका नाम था नरसा नायक, उसने विरूपाक्ष द्वितीय की हत्या कर दी थी। ध्यान रखेंगे सालुव नरसिंह ने नहीं की थी, उसके सेनानायक नरसा नायक ने विरूपाक्ष द्वितीय की हत्या कर दी थी। इस प्रकार से संगम वंश का अंत हो गया। अड़तीसवां क्वेश्चन देखते हैं, सालुव नरसिंह के सेनानायक नरसा नायक द्वारा विरूपाक्ष की हत्या करने की घटना को विजयनगर साम्राज्य के इतिहास में किस नाम से जाना जाता है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार ये पूछा गया है। इसको बोला जाता है प्रथम बलापहार। क्या बोला जाता है? प्रथम बलापहार। इसका मतलब क्या होता है बलापहार का? मतलब कि बल का प्रयोग करना या बल का प्रहार करना। तो जो सालुव नरसिंह का जो सेना नायक था नरसा नायक, उसने बल का प्रयोग करते हुए विरूपाक्ष द्वितीय की हत्या कर दी और अपने स्वामी सालुव नरसिंह को शासन करने के लिए आमंत्रित किया। तो यही कहलाता है बला प्रहार। और ये जो बलापहार है ना, ये दो बार हुआ था, इसी कारण से इसको प्रथम बलापहार बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के दूसरे राजवंश सालुव वंश की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ये किया गया था सालुव नरसिंह के द्वारा। इसका जो सेना नायक था नरसा नायक, इसने विरूपाक्ष की हत्या की और सालुव नरसिंह को तख्त पर बैठा दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सालुव वंश का शासनकाल कब से कब तक था? तो जो सालुव वंश है ना, ये विजयनगर साम्राज्य में शासन करने वाला सबसे छोटा राजवंश है। मतलब कि इसने मात्र 20 वर्ष शासन किया था। ये 1485 से लेकर के 1505 तक मात्र 20 वर्ष इनका शासनकाल रहा है। वहीं अगर पूछा जाए कि विजयनगर साम्राज्य के अंतर्गत सबसे लंबे समय तक किन शासकों ने शासन किया, तो वो संगम वंश के शासक थे। लगभग उन्होंने 150 वर्ष शासन किया, 150 वर्ष, ध्यान रखेंगे 150 वर्ष इनका शासनकाल था। किनका? संगम वंश के शासकों का। वही सालुव वंश के शासकों का मात्र 20 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, सालुव नरसिंह शासक बनने से पहले कहाँ का गवर्नर था? तो ये चंद्रगिरी जो कि कर्नाटक में है, वहाँ का ये गवर्नर हुआ करता था, मतलब कि एक प्रकार से प्रांतपति हुआ करता था। और उसी प्रांत का सेनापति था नरसा नायक, जिसने विरूपाक्ष की हत्या की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सालुव नरसिंह को किस शासक ने परास्त कर बंदी बना लिया था? तो जो सालुव नरसिंह था ना, इसका संघर्ष भी उड़ीसा के गजपति शासकों से हुआ। और जो उड़ीसा का गजपति शासक था जिसका नाम था पुरुषोत्तम देव, तो उसने जो है सालुव नरसिंह को बुरी तरह से परास्त किया और इसको बंदी बना लिया था, तो ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सालुव वंश का अंतिम शासक कौन हुआ? तो सालुव वंश का अंतिम शासक ये हुआ इमाडी नरसिंह। क्या नाम था इसका? इमाडी नरसिंह। मैंने यहाँ लिखा है इमाडी नरसिंह। तो ये सालुव वंश का अंतिम शासक था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इमाडी नरसिंह की हत्या किसके द्वारा की गई थी? इमाडी नरसिंह, तो इसकी हत्या किसने की थी? देखो इसके, इस वंश की शुरुआत ही हत्या द्वारा हुई थी और इस वंश का अंत भी हत्या द्वारा हुआ। तो इमाडी नरसिंह, इसकी हत्या की थी नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह ने। नरसा नायक जिसने विरूपाक्ष की हत्या की और सालुव नरसिंह को सत्ता पर बिठा दिया, तो उसी नरसा नायक के बेटे वीर नरसिंह ने इमाडी नरसिंह की हत्या कर दी और सालुव वंश का अंत कर दिया और तुलु वंश की स्थापना की। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के इतिहास में द्वितीय बलापहार कब हुई थी? तो वो यही था, इमाडी नरसिंह की हत्या किसके द्वारा? नरसा नायक के पुत्र वीर नरसिंह द्वारा। तो ये द्वितीय बलापहार था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने कुछ तुर्क धनुर्धारियों को अपनी सेना में शामिल किया था? तो ये देवराय द्वितीय था। ध्यान रखना, देवराय द्वितीय जिसने अपने राज्याभिषेक के टाइम पर कुरान साथ रखा था, जिसने मुसलमानों को मस्जिद बनाने का परमिशन दिया था, तो उसी ने कुछ तुर्क धनुर्धारियों को अपनी सेना में शामिल किया था। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने संस्कृत ग्रंथ महानाटक सुधानिधि एवं ब्रह्मसूत्र पर एक भाष्य लिखा? तो ये किसके द्वारा किया गया था? देवराय द्वितीय, देवराय द्वितीय। अगला क्वेश्चन है, संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक किसे माना जाता है? तो ये देवराय द्वितीय को माना जाता है। देवराय द्वितीय संगम वंश का सबसे प्रतापी शासक था। वहीं विजयनगर साम्राज्य का सबसे प्रतापी शासक पूछा जाए तो आपको लगाना है कृष्णदेव राय। ध्यान रखेंगे, कंफ्यूज मत होना, देवराय द्वितीय संगम वंश के लिए था। पूरे विजयनगर साम्राज्य की बात करें तो उसमें कृष्णदेव राय का नाम सबसे पहले आएगा। अगला क्वेश्चन है, देवराय द्वितीय को पौराणिक आख्यानों में किस देवता से तुलना की गई है? तो इसकी तुलना इंद्र से की गई है, मतलब कि इसको इंद्र जैसा शक्तिशाली बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, विजयनगर साम्राज्य का वर्तमान नाम क्या है? विजयनगर का मतलब विजयनगर साम्राज्य नहीं, जो विजयनगर इनकी जो राजधानी थी उसका वर्तमान नाम मिलता है हम्पी। हम्पी इसके जो पुरातात्विक साक्ष्य है ना, मतलब विजयनगर के जो भी मतलब भग्नावशेष हैं वो हम्पी में देखने को मिलता है। हम्पी का एक नाम हस्तिनावती भी प्राप्त होता है, हस्तिनावती। तो आज के क्वेश्चन यही समाप्त होते हैं। इसके बाद बचे हुए क्वेश्चन हम अगले वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो या आप लोगों को लगता है कि मैंने किसी क्वेश्चन का गलत आंसर किया है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। इसका अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पर आप लोग सर्च करिए Hemant Baghel Classes, तो वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। इस वाले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक देख सकते हैं। वहां से भी आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा ताकि ऐसे पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर सकें। तो वीडियो को लाइक करिएगा, जितना हो सके उतना शेयर करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए बहुत बहुत।